Namaksar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पे। तो इस वीडियो में जो हम बात करने जा रहे हैं important policy changes for Google account storage, इस टॉपिक के रिलेटेड। तो ये जो है मेल हम सभी को रिसीव हुआ होगा ऑलमोस्ट, मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने देखा, क्योंकि ये जो है मैंने आज देखा जाके, ये मुझे फाइव दिसंबर को जो रिसीव हुआ था, लेकिन आज जो है टेंथ दिसंबर है तभी जाके मैंने इसे देखा। और ये देखना इंपॉर्टेंट है अगर आप Google सर्विसेज यूज करते हो, most of the Android users है, Google Photos, Google कॉन्टैक्ट्स, मतलब बहुत सारी Google storage related सर्विसेज है यूज करते हैं, तो उन्हीं सर्विसेज रिलेटेड जो है Google ने ये हमें पॉलिसी चेंजेस का जो है मेल भेजा है। तो अभी ये मेल क्या है मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। तो ये जो है स्टोरेज रिलेटेड है, जो आप स्टोरेज यूज करते हो Google का, कोई फ्री यूज करता है कोई पेड यूज करता है, तो उन दोनों भी यूजर्स को जो है ये कंडीशन अप्लाई होगी। तो ये किस तरह से अप्लाई होगी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे Google ने हमें दिया है, dear Google user, we are writing to let you know that we recently announce new storage policies for Google accounts using Gmail, Google Drive, including Google Docs, Sheets, Slides, Drawings, Forms and Jamboard files. तो ये सारी जो सर्विसेज आप यहाँ पे देख सकते हो, इन सभी को जो है ये जो नई पॉलिसी जो है अप्लाई होगी। तो जो ये अप्लाई किस तरह से होगी और ये जो इफेक्टिव होगी, summary of the new policies effective from June one 2021, तब से जो है ये पॉलिसी जो है ये आ, मतलब शुरू हो जाएगी। आ, जिस तरह से इन्होंने बताई उस तरह से ये काम करेंगे। If you are inactive for 2 years, uh, 24 months in Gmail, Drive or Photos, we may delete the content in the products in which you are inactive. Google One member who are within their storage quota and uh, in good standing will not uh, be impacted by this new inactive policy. तो ये आपको यही बताना चाहते हैं, अगर आप इनएक्टिव हो आपके मतलब Gmail पे या फिर आपके ड्राइव पे, Google Photos पे दो साल से ज़्यादा, तो जो है आपका जो कंटेंट है, प्रोडक्ट्स है, जो आप इनएक्टिव हो वो हम डिलीट कर सकते हैं और ये जो है इम्पैक्ट करेगा इस न्यू पॉलिसी के अंडर। तो जो आपको ध्यान रखना है, if you exceed your storage limit for two years we may delete your content across Gmail, Drive and Photos. जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि अगर आप एक्सीड कर रहे हो आपकी storage limit over two years for two years, तो जो है we may delete your content across Gmail, Drive and Photos. तो आपको जो है वो सारे चीज़ें जो है आपको एक्टिव रहना है उन चीज़ों पे। अगर आप फोटोज़ यूज़ कर रहे हो, Gmail यूज़ कर रहे हो, और स्पेशली एंड्रॉयड Gmail यूज़र्स के जो है बहुत सारे Gmail होते हैं, मेरे भी जो है दो से तीन Gmail अकाउंट्स है, तो जो है मैं एक पे ही ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, बाकी सारे पे जो है कभी कभी जो मैं एक्टिव रहता हूँ। तो स्पेशली उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपके एक से ज़्यादा Gmail अकाउंट है तो आपको ये बात ध्यान रखनी है। What this means for you, यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें उन्होंने दी है कि इसका मतलब आपके लिए क्या हो सकता है, आप यहाँ पे पूरी तरह से इसे पढ़ सकते हो। साथ ही में यहाँ पे इन्होंने नोट दी है, the inactivity and over quota storage policies will apply. तो यहाँ पे इन्होंने सोल्यूशंस भी दिए है। यहाँ पे आपको जो ब्लू कलर में जो लाइंस दिख रही है, यहाँ पे एडमिन हेल्प सेंटर है, साथ ही में यहाँ पे जो है learn more about how to keep your account active. तो अगर आपको आपका ये अकाउंट जो है Gmail अकाउंट जो कोई भी आपका इनएक्टिव होगा, अगर आपके एक से ज़्यादा अकाउंट है स्पेशली, तो उसमें से जो इनएक्टिव अकाउंट्स होंगे उन्हें अगर आपको एक्टिव रखना है तो यहाँ पे Google ने आपको आंसर भी दिए है कि द इनएक्टिव अकाउंट मैनेजर है, साथ ही में हेल्प सेंटर है, हेल्प सेंटर पेज है। तो इन सारी चीज़ों पर जाके जो है आपके वो जो अकाउंट है आप कैसे एक्टिव कर सकते हो, उन्हें कैसे यूज में ला सकते हो, और वो सारी चीज़ें जो आप यहाँ पे कर सकते हो। साथ में जो है Learn how to manage your storage, मतलब स्टोरेज कोटा जो अगर आपने एक्सीड किया होगा तो उससे रिलेटेड भी आपको जो है यहाँ पे आंसर मिल जाएगा, ओवर कोटा पॉलिसीज मिल जाएगी, स्टोरा, स्टोरेज कोटा मिल जाएगा। You can use a free storage manager in the Google One app, तो वो जो आप किस तरह से यूज़ कर सकते हो Google वन ऐप को डाउनलोड करके on the web to see how you are using your Google account storage and free up space across Gmail, Google Drive and Google Photos. तो आप वेब पे जाके जो यहाँ पे क्लिक करके जो है आपका स्टोरेज स्पेस जो है आप यूज़ करते हो या फिर यूज़ नहीं करते उसे फ्री अप भी कर सकते हो। तो Google ने जो हमें क्वेश्चन भी दिया है, मतलब ये पॉलिसी भी दी है, साथ ही में जो ये आंसर है ये सारे आंसर्स भी दिए हैं। तो आप जो है आपका इंपॉर्टेंट जो डेटा होगा उसे आप जो है बचा सकते हो बिफोर जून वन 2021। तो इसलिए जो मैंने चाहा कि यार इसके रिलेटेड जो एक छोटा सा वीडियो कर देता हूँ, क्योंकि जो है बहुत सारे लोग जो है मेल देखते नहीं है और ये कुछ ऐसा स्पेशल मेल नहीं लगता देखने में, हम बस इतना ही पढ़ लेते कि important policy changes for Google account storage, लेकिन वो क्या है, किस तरह से ये कभी से जो है ये इंपैक्ट करेगा ये हमें पता नहीं होता, क्योंकि जो मेरा दूसरा गूगल अकाउंट है उसमें बहुत सारे फोटोज और वो जो इनएक्टिव रहता है। तो इसलिए मैंने चाहा कि ऐसी कंडीशन जो है बहुत सारे लोगों के साथ रहेगी, तो ये वीडियो के माध्यम से जो आपको ये सारी चीज़ें मैं बता दूँ। तो यही थी Google की new important policy changes for Google account storage. अगर आपको आपके इनएक्टिव अकाउंट्स को जो एक्टिवेट एक्टिव करना है तो आपको ये सारी चीज़ें करनी है, जैसे कि आपको यहाँ पे Google ने बताया है, और इस तरह से जो आपका डेटा है वो आप जो है बचा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि most of the Android users है जो Gmail स्पेशली यूज़ करते हैं, Google सर्विसेज यूज़ करते हैं, उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनके साथ ये शेयर कीजिए। साथ ही में कॉमेंट कीजिए नीचे अगर आप इसको इसमें से कोई चीज़ें, इनकी पॉलिसी जो है समझ नहीं आ रही है आपको, इसमें से कोई नीचे वाली जो चीज़ें इन्होंने दी है बहुत सारी एक्सप्लेनेशन के साथ, अगर इसमें से आपको हेल्प सेंटर में से भी हेल्प वगैरह नहीं समझ आ रही है तो नीचे कमेंट कीजिए। और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आप नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा उसे प्रेस कर लीजिए, साथ ही में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।